औषधीय चायों में विभिन्न प्रकार के हर्बल टीज में गुड़हल का चाय भी शामिल है, जिसे शायद ही आपने सुना होगा। गुड़हल की चाय बनाने के लिए इसके फूलों और पत्तियों को उबाला जाता है। इस औषधीय चाय में कैलोरी बहुत कम होती है और इसमें कैफीन की मात्रा बिल्कुल भी नहीं होती है। अतः इसके नियमित रूप से सेवन से महिलाओं के विभिन्न प्रकार के रोग जो मैंने पहले बताया, चाहे मासिक धर्म के दौरान दर्द की समस्या हो, ऐंठन की समस्या हो और विभिन्न प्रकार के फेमिनिन हार्मोन, महिलाओं के हार्मोन्स को नियंत्रित करने में ये चाय सहायक होता है। आ, सभी प्रकार की महिला इस गुड़हल की चाय का सेवन कर सकती हैं। गुड़हल के फूल में फाइबर की भी मात्रा होती है, फाइब्रस होता है इसका पुष्प, इसलिए यह पाचन संस्थान को भी मजबूत करने में सहायक होता है। जिन लोगों को पाचन से संबंधित बीमारियां होती हैं, कब्ज होती है या दस्त की समस्या रहती है, वो अपने दैनिक आहार में गुड़हल की चाय या गुड़हल का अर्क या गुड़हल से बनी कोई भी औषधि प्रयोग में ला सकते हैं। बहुत से लोग शरीर में पानी की कमी दूर करने के लिए, प्यास बुझाने के लिए भी गुड़हल का चाय प्रयोग कर सकते हैं। आमतौर पर गुड़हल की चाय का उपयोग स्पोर्ट्स ड्रिंक के रूप में किया जाता है। आजकल बहुत सारे ऐसे स्पोर्ट्स पर्सन हैं, खिलाड़ी हैं, जो कैलोरी को कम करने के लिए Hibiscus Tea का प्रयोग करते हैं, जिससे एनर्जी भी मिलती है और शरीर में किसी प्रकार का कोई गलत प्रभाव भी नहीं पड़ता है। अब बात कर लेते हैं हम ये चाय बना कैसे सकते हैं। गुड़हल की चाय बनाने के लिए सबसे पहले आप दो कप पानी ले लें, अगर एक व्यक्ति को पीना है। दो कप को पानी उबलने के लिए रखें। उसके बाद उसमें दो चम्मच सूखे गुड़हल का फूल, अब ध्यान रखना है आपको, जो प्राकृतिक रूप से नेचुरल गुड़हल का फूल होता है, हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस, आजकल बहुत सारे गुड़हल के ऑर्नामेंटल वैरायटीज भी आ रही हैं, उनमें शायद वो औषधीय गुण ना हो।
इसलिए दो चम्मच जो वास्तविक गुड़हल है उसका फूल लें और स्वादानुसार इसमें शहद मिला सकते हैं या जो शक्कर हम घरों में इस्तेमाल करते हैं उनका प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ इसमें हम स्वाद के लिए दालचीनी, लौंग, नींबू का रस, अदरक या पुदीने के पत्तियां, जैसा भी स्वाद हमें पसंद है उसको मिलाया जा सकता है। इस को आंच पे अच्छी तरह पकाकर बाद में इसे छान कर थोड़ा सा गुनगुना करके इसको पीना आपके स्वास्थ्य को बहुत ही लाभ प्रदान करता है, बहुत ही लाभदायक है। तो इस तरह से आप गुड़हल की चाय का खुद भी प्रयोग कर सकते हैं और अपने सभी रिश्तेदारों, साथियों आदि को भी गुड़हल की चाय पीने के लिए प्रेरित कर सकते हैं।